किसी अच्छी सी गार्डन की बस एक चमच मिट्टी में, दुनिया भर की इंसानों की पॉपुलेशन से ज़ादा माइक्रो और्गैनिजम्स है साथ में इसमें माइक्रो क्वांटिटी में पानी, गैस जैसे नाइटरजन, काबन डायोकसाइड और मिथेन भी होती है ये सारी और्गैनिक चीज़े मिट्टी को उपजाओ बनाती है, जिससे पेड़ पौध है और फसल लुकती है और लाइफ फॉर्म हमेशा से बनी रहती है पर पिछले कुछ सालों से देखा जा रहा है कि सोयल क्वालिटी में काफी गिरावट आ रही है इसका में कारण है, हमारे सोयल में इन हल्दी माइक्रो और्गैनिजम और दूसरे और्गैनिक चीज़ों का कम हो जाना इसके कारण हमारे फल, सबजिया और दूसरे खाने के चीज़ों में निट्रिशन लेवल बहुती कम हो चुकी है मिट्टी का इस तरह से डीग्रेट होना, obviously हम इनसानों के द्वारा फैलाए गए, प्रद्यूशन का नतीजा है इसे अभी भी fix किया जा सकता है, मिट्टी में organic matter जादा add करके जैसे की green manure और legumes उगा के nitrogen fixation के लिए इसके अलावा chemical और inorganic components को जितना हो सके जमीन से दूर रखे